तो कैसे हैं आप लोग? My name is Parth and welcome back to my YouTube channel. आपको स्क्रीन पे दिख रहा है बियर का मग है, ब्रेड है। शी, कितना घटिया कॉम्बिनेशन है। ब्रेड को बियर में कौन डालता है? कोई नहीं डालता, मैं जानता हूं ये दोनों चीजें बहुत अलग हैं, बट इनमें कुछ तो कॉमन है, वो हम आज पढ़ने वाले हैं। बच्चों, आज का टॉपिक डायरेक्टली कनेक्टेड है to the last video, please वो वाला देख लो, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला है, वो अगर आप देख लोगे तो ये वाला बहुत अच्छे से प्यार से समझ में आएगा। तो अपना आज का टॉपिक है ATP and types of respiration. तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी टाइम पास के। आज का पहला टॉपिक है ATP, adenosine triphosphate. इसके बारे में हमने लास्ट वीडियो में बहुत कुछ पढ़ा है। इसको डायरेक्ट एनर्जी बोलते हैं, energy currency of the cell बोलते हैं, सेल इसको इमीडिएटली यूज कर सकता है, ये सब हमने पढ़ा था। हमने बोला इसके अंदर एनर्जी होती है, तो वो एनर्जी कहां है, चलिए देखते हैं। ये जो ATP है ये तीन चीजों का बना हुआ है, एक्चुअली दो चीजों का, बट देखते हैं। पहली चीज है एडेनिन। आपने डीएनए के स्ट्रक्चर में नाइट्रोजन बेस पढ़े, एडेनिन, ग्वानिन, साइटोसिन, थाइमिन, उसमें ये एडेनिन था ना डीएनए में, ये वही एडेनिन है, नाइट्रोजन बेस। इसको हमने अटैच किया राइबोज शुगर। आरएनए में शुगर होता है, पढ़ा है, राइबोन्यूक्लिक एसिड में भी शुगर होता है, ये वही शुगर है, राइबोज शुगर, अटैच कर दिया। तो यहां पे दो चीजें आ गई, इन दोनों को एक साथ बोलते हैं एडेनोजाइन। एडेनाइन एंड शुगर एक साथ एडेनोजाइन, ये बन गया। अब इस चीज का पूरा नाम क्या है? Adenosine triphosphate. तो मुझे क्या चाहिए? फॉस्फेट। तो चलो शुगर के ऊपर लगाते हैं फॉस्फेट ग्रुप, बट ट्राइफॉस्फेट नाम है तो कितने फॉस्फेट चाहिए? थ्री फॉस्फेट ग्रुप, तो और दो लगा देंगे। चलो पूरा मॉलिक्यूल बन गया, एडेनोसिन भी आ गया, थ्री फॉस्फेट ग्रुप भी आ गए। अब इसमें एनर्जी किधर है? सुनो, ये दो फॉस्फेट दिख रहे हैं ना लास्ट वाले, उनके बीच में एक लाइन है, बॉन्ड है, बॉन्ड, उस बॉन्ड में होती है एनर्जी। देखो, energy is stored in the bonds by which the phosphate groups are attached to each other. Highlight हो रहा है, दिख रहा है बीच में बॉन्ड है, उसमें है एनर्जी।
तो उस एनर्जी को मैं बाहर कैसे लाऊं? सिंपल, बॉन्ड को तोड़ दो। Energy will be derived by breaking the phosphate bond of ATP. चलो मुझे बताओ, अभी बॉन्ड बना हुआ है, बैटरी फुल है, फुल्ली चार्ज्ड है, बॉन्ड को तोड़ दिया, बूम, क्या निकला बाहर? एनर्जी। बैटरी लो हो गई। सिंपल है कि नहीं है? कुछ भी नहीं है। फॉस्फेट के बीच में बॉन्ड है, उसमें एनर्जी है, बॉन्ड को मैंने तोड़ दिया तो एनर्जी बाहर आ गई। है कि नहीं सिंपल? चलिए थोड़ा आगे जाते हैं। अभी कभी ऐसा होता है कि हमने बहुत टाइम से खाना नहीं खाया है, फास्ट कर रहे हैं, उपवास कर रहे हैं, तो बॉडी के अंदर ग्लूकोज कम हो सकता है, ग्लूकोज का लेवल्स कैन डिक्रीज। तो ऐसे टाइम पे क्या आपका बॉडी प्रोटीन्स एंड फैट्स में से एनर्जी प्रोड्यूस कर सकता है? बिल्कुल कर सकता है। तो अब देखते हैं process of energy production through the breakdown of carbohydrate, protein and fat. Carbohydrate का तो ब्रेकडाउन हमने देखा है, प्रोटीन एंड फैट का देखते हैं। चलिए, तो ये वाली स्टोरी भी स्टार्ट होगी कार्बोहाइड्रेट से, थोड़ा मेरे साथ बेयर करो। कार्बोहाइड्रेट्स का क्या होता है हमने पढ़ा था ना, it enters into a process called glycolysis. Glycolysis में ग्लूकोज ब्रेक होके मिलता है पायरुविक एसिड। इस पायरुविक एसिड को हमने कन्वर्ट किया इनटू एसिटाइल कोएंजाइम ए, यहां तक ठीक है। फिर वो एसिटाइल कोएंजाइम ए जाता है क्रेब्स साइकिल में। क्रेब्स साइकिल में बहुत सारे रिएक्शंस होते हैं, NADH2 निकलता है, FADH2 निकलता है, निकलता है कि नहीं? और ये नाडू फाड़ू ये ETC रिएक्शन में जाएंगे एंड फिर वहां ATP बनेंगे, ठीक है। लेकिन इस पूरे प्रोसेस के एंड में मुझे मिलता है CO2, H2O and energy. कितनी एनर्जी मिली थी? 38 ATP. इसका कैलकुलेशन भी किया है ना। चलिए, तो ये हो गया कार्बोहाइड्रेट का breakdown. But can I use lipids and proteins as well? Yes. What are lipids? Fats. तो लिपिड एंड प्रोटीन को मैं डाइजेस्ट करूंगा तो क्या मिलता है? Fatty acid and amino acid. इनका क्या करूं मैं? सुनो, fatty acid and amino acid को कन्वर्ट कर देंगे इनटू एसिटाइल कोएंजाइम ए। कुछ भी नहीं किया, दोनों को लिया, कन्वर्ट किया इनटू एसिटाइल कोएंजाइम ए। फिर वो जाएगा क्रेब्स साइकिल में, वही रिएक्शंस होंगे, नाडू आएगा, फाड़ू आएगा, ईटीसी रिएक्शन होगा एंड अंत में मिलेगा CO2, H2O, energy. बाकी सब प्रोसेस एकदम सेम है।
समझ में आ रही है बात? कुछ भी डिफिकल्ट नहीं है। ये टेबल एग्जाम में बहुत बार पूछते हैं, प्लीज इसको नोट डाउन कर लो, नोटबुक पेन लेके बैठ जाओ भाई और इसको लिख लो। लिख के हो गया तो आगे जाते हैं। तो बच्चों नेक्स्ट टॉपिक है टाइप्स ऑफ रेस्पिरेशन। कुछ नहीं, दो टाइप्स होती हैं। कितनी टाइप्स? दो टाइप्स। एक होता है aerobic respiration. तो ये रेस्पिरेशन कब होगा? In the presence of oxygen. जब ऑक्सीजन प्रेजेंट है aerobic respiration होगा। एंड दूसरा टाइप होता है Anaerobic respiration, और ये कब होने वाला है? In the absence of oxygen, जब ऑक्सीजन प्रेजेंट नहीं है। तो aerobic respiration तो हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा, glycolysis, Krebs cycle, ETC reaction, वो सब क्या था? वो aerobic respiration का पार्ट था, बराबर है। आज हम देखेंगे Anaerobic respiration में क्या होने वाला है। चलो, तो Anaerobic respiration में क्या है? Glucose will be incompletely oxidised. Glucose पूरी तरह ब्रेक होगा नहीं, incomplete oxidation and less amount of energy will be obtained. 38 ATP नहीं मिलेगा इधर, कितना मिलेगा बताऊंगा। तो ये जो Anaerobic respiration है ये होता है दो स्टेप्स में। कितने स्टेप्स में? दो। पहला स्टेप है ग्लाइकोलिसिस। हैं, इधर भी आ गया ये। हाँ, glycolysis is a common step in aerobic and anaerobic respiration, दोनों में आता है। पहला स्टेप ग्लाइकोलिसिस कॉमन रहेगा, बराबर है। और इसमें क्या होता है ये मैंने अच्छी तरह पढ़ाया है आपको। Glucose breaks down into pyruvic acid, simple पहला स्टेप, ठीक है। आगे क्या होएगा? सेकंड स्टेप का नाम है fermentation. बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज है, बहुत मजेदार चीज है। और ये fermentation जो है ना, ये अलग-अलग ऑर्गेनिज्म में अलग तरीके से होता है। तो देखिए यहां पे मैं आपको एक दो पॉसिबिलिटी बताता हूं। पहला possibility, pyruvic acid will convert into alcohol, दारू दारू बन जाएगा। अल्कोहल के साथ साथ मिलेगा कार्बन डाइऑक्साइड एंड एनर्जी। कितनी एनर्जी मिलेगी अभी बता देता हूं, 2 ATP, बस, यस, दो ही ATP मिलता है इधर। ये एक पॉसिबिलिटी है। पायरुविक एसिड से मिलता है alcohol, carbon dioxide and energy. Second possibility है pyruvic acid will convert into lactic acid and energy. कितना? 2 ATP ओनली।
तो दोनों पॉसिबिलिटी समझ में आई है। ओके, अब मुझे एक बात बताओ, ये Anaerobic respiration कौन करेगा? बहुत सारे बैक्टीरिया होते हैं, बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स हैं जो विदाउट ऑक्सीजन ब्रीथ करते हैं, रेस्पायर करते हैं। लेकिन उनके अलावा there are some plants, animals and even aerobic microorganisms, even they will perform anaerobic respiration if there is depletion in oxygen level in the surrounding. मतलब अगर एरिया में, एनवायरनमेंट में ऑक्सीजन कम हो जाता है तो कुछ प्लांट्स, कुछ animals and even micro organisms, ये लोग भी Anaerobic respiration कर सकते हैं अगर ऑक्सीजन कम हो जाता है। कंडीशन समझ रहे हो? तो what are the two steps here? बहुत ही सिंपल है, ग्लाइकोलिसिस एंड fermentation. ग्लाइकोलिसिस रहेगा common for aerobic and anaerobic, and fermentation बहुत मजेदार चीज है। चलिए एग्जाम्पल्स देखते हैं। अच्छा, आपको दिख रहे हैं बहुत सारे नन्हे मुन्ने सीड्स सॉइल में पड़े हुए हैं। ये सीड्स Anaerobic respiration कर सकते हैं if the soil is submerged under water. मतलब क्या, अंधेरी रात हो गई, तूफान आया, आंधी आई, तेज बारिश हुई, बहुत पानी गिरा, पूरा सॉइल में पानी भर गया, बेचारे नन्हे मुन्ने सीड्स डूब गए, सबमर्ज हो गए, उनको ऑक्सीजन मिल रहा नहीं है। तो क्या ये लोग रेस्पिरेशन बंद कर देंगे? नहीं, ये लोग क्या करेंगे? Anaerobic respiration. सिंपल है। दूसरी बात, इस प्राणी को आप जानते हैं, yeast. ये आपने नाइन्थ में पढ़ा है ना, यूजफुल एंड हार्मफुल माइक्रोब्स में। फिर भी बता देता हूं, yeast क्या होती है। यूनिसेल्यूलर फंगस है, सिंगल सेल वाली फंगस है, और इसको यूज किया जाता है बेकरी प्रोडक्ट्स में, ब्रेड बनाने के लिए, and even in alcohol production. Market में it is available in the form of powder. इसको बोलते हैं active dry yeast. Bakery products में यूज किया जाता है। तो ये करता क्या है भाई ये देखिए, yeast पायरुविक एसिड को कन्वर्ट करेगा into ethanol plus carbon dioxide and energy. तो अभी ये ethanol बना रहा है, मतलब डेफिनेटली बियर बनाने के लिए यूज किया जाएगा, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड भी बना रहा है ना, and that is the reason इसको ब्रेड बनाने के लिए यूज किया जाता है। कार्बन डाइऑक्साइड गैस है, तो ब्रेड के अंदर अगर गैस प्रोड्यूस होगी तो ब्रेड स्पॉन्जी बनेगा, सॉफ्ट बनेगा। रीजन समझ रहे हो? समझ में आई बात? क्या मिल रहा है? Ethanol, carbon dioxide and energy. चलिए देखते हैं तीसरा एग्जाम।
अब ये एग्जाम्पल में इंसान का बात करेंगे। मैं आ गया एक जिम में और मैं वर्कआउट कर रहा हूं, मैं एक्सरसाइज कर रहा हूं, तो एक्सरसाइज करते वक्त मेरे मसल्स बहुत ज्यादा एनर्जी यूज करेंगे। चलो एक्सरसाइज करके देखते हैं। मैं डंबल भी लाई हूं आपके लिए। देखो भाई, मैं बाइसेप कर्ल कर रहा हूं भाई, एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, मेरा मसल्स एनर्जी यूज कर रहा है। तो ऐसे टाइम पे मेरे मसल्स को ऑक्सीजन कम मिलेगा। During intense exercise there is a deficiency of oxygen in the muscles. Muscles में ऑक्सीजन कम हो गए। चलो देखते हैं आगे क्या होएगा। चलो फोर,
Five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, fourteen.
अभी पंद्रह हुआ, सोलह हुआ, मेरा हाथ ऊपर उठ नहीं रहा है, मेरे मसल्स थक गए हैं, टायर्ड हो गए हैं। ये क्यों हुआ? बिकॉज आपके मसल्स में lactic acid प्रोड्यूस होगा। Lactic acid will accumulate in the muscle, due to which we will feel tired. अभी इतना एक्सरसाइज किया तो क्या जमा हो गया मसल में? Lactic acid. तो यहां क्या होगा, रुको रख देता हूं एक मिनट। हाँ जी, तो यहां क्या हुआ, पायरुविक एसिड कन्वर्ट हो गया into lactic acid and energy. और ये lactic acid मेरे मसल में आ दुख रहे दुख रहे, lactic acid जमा हो जाएगा मसल में, and that is why you feel tired after intense exercise. Muscle थक जाते हैं। सिंपल है। तो यहां तक की पूरी प्रोसेस को चलो समराइज करते हैं, एक फ्लो चार्ट देख लेते हैं। Anaerobic respiration in living organisms और सेल्स। चलिए, तो कहानी स्टार्ट होती है विथ ग्लूकोज। ग्लूकोज एंटर करता है ग्लाइकोलिसिस में, ग्लाइकोलिसिस से मिलता है पायरुविक एसिड। यहां तक फॉलो कर रहे हो? Pyruvic acid undergoes fermentation and produces alcohol. ये कौन बनाता है, कौन बनाता है, कौन बनाता है ये? yeast. तो ये वाला जो स्टेप है ये किसका है? yeast का है। दूसरी बात, ग्लाइकोलिसिस से मिला pyruvic acid, pyruvic acid undergoes fermentation to produce lactic acid. कौन बनाता है? सोचो कौन बनाता है? मसल्स ना। एक और चीज है, erythrocytes and muscle cell. Erythrocyte मतलब आपका रेड ब्लड सेल, ये दिख रहे हैं, इनके अंदर भी lactic acid प्रोड्यूस होता है, ये लोग भी Anaerobic respiration करते हैं, ठीक है। एंड तीसरा स्टेप, तीसरा पॉइंट, पायरुविक एसिड मिला, same step, pyruvic acid undergoes fermentation, fermentation से मिलेगा विनेगर, विटामिन्स एक्सेट्रा। ये कौन करता है? वेरियस माइक्रो ऑर्गेनिजम्स। बहुत सारे बैक्टीरिया हैं, बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं जो विनेगर, विटामिन्स एंड बहुत सारे अदर प्रोडक्ट्स बना सकते हैं।
तो ये हो गई पूरी discussion about anaerobic respiration. I hope याद रहेगा। दो स्टेप हैं, ग्लाइकोलिसिस एंड fermentation. ग्लाइकोलिसिस सब में होने वाला है, एरोबिक में भी होगा, एनारोबिक में भी होगा। एंड एनारोबिक में fermentation होगा, जहां पे ethanol भी बन सकता है, lactic acid भी बन सकता है, विनेगर एंड विटामिन्स भी बन सकता है। तो बच्चों, अगर आपको आज के video में थोड़ा भी मजा आया है तो प्लीज लाइक करिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए, वो बटन दबा दीजिए, मेरा खून खौलता है देख के आप लोग वो बटन दबा नहीं रहे हो। एंड बच्चों, इस पूरे प्रोसेस का सबका एक समरी दिया है एंड में, प्लीज चेक that out, लिख लो, याद कर लो, अच्छा रहेगा। And as usual, thank you very much.